हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? I hope आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको अपने upi id को आप कस्टम कैसे बना सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो मैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको हमेशा की तरह एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो आप मेरे चैनल को यहाँ से इस तरह से subscribe कर लीजिएगा और बगल में जो घंटे का बटन है उसको आप ऑल पे सेट करके उसका नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले और आप वक्त पर देख पाएँ। फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैंने काफ़ी सारे वीडियोस यहाँ पे बना के रखे हुए हैं, आप जा कर के एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब वीडियो को आगे लेकर के चलते हैं और सबसे पहले आप अपना फ़ोनपे का जो अकाउंट है उसको ओपन कर लेना है, जैसे मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है। उसके बाद आपको अपने प्रोफाइल में जाना है, जिसे यहाँ पे देख सकते हो जो मैं कर रहा हूँ। प्रोफाइल में जाने के बाद आपने जो भी बैंक को प्राइमरी में सेट करके रखा है उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका पूरा बैंक का डिटेल आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा और आप जब नीचे से स्क्रॉल करके ऊपर की ओर जाओगे तो आपको यहाँ पे देखिएगा upi id भी यहाँ पे शो हो रहा होगा और बगल में एक्टिव का बटन भी आपको शो हो रहा होगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट आपको तीन जो है upi id मिल जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आपका MOBILE नंबर और at the rate A X L करके और बाकी एक आई बी एल है, वाई बी एल है, इस तरह करके तीन आपको मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ पे कुछ कस्टम बनाना चाहते हो अपना upi id तो नीचे पे आप यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पर प्लस का तीन और भी निशान यहाँ पे दिए हुए हैं, तो आपको तीन आप और कस्टम बना सकते हो। तो आप प्लस पे क्लिक करो। प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ सजेशंस दिए जाएंगे, तो अगर सजेशंस में आपको कोई भी पसंद आता है तो ठीक है, आप उसको कर लीजिएगा। उसके बाद आप जो भी बनाना चाहते हैं उसको बना लीजिएगा। तो मेरे केस में यहाँ पे देख रहे हो कि आप BS TECH शो हो रहा है, तो मैं इसी को एज it is click करके आगे बढ़ जाता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगा तो यहाँ पे देखिएगा प्रिफर्ड आईडी में यहाँ पे वो आ गया है। अगर आप इसको एडिट करना चाहते हो तो आप यहाँ पे कुछ भी एडिट कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे कर सकते हो। जैसे मैं अगर वन हटा देता हूँ तो यहाँ पे देखिए not available, यानी B A S dot tech जो है वो अवेलेबल नहीं है। तो मैं यहाँ पे वन लगा देता हूँ। वन लगाने के बाद यहाँ पे देखिए अवेलेबल दिखा रहा है। तो B S dot tech one at the rate A X L ये मेरा जो है नया custom U P I I D होगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप यहाँ पे सेट कर लीजिएगा। सेट करने के बाद आप यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए। अब क्रिएट करने के बाद यहाँ पे देखिएगा आपका जो MOBILE नंबर है जो आपका बैंक से लिंक किया हुआ है उस पर आपको ये वेरीफाई करने के लिए, वैलिडेट करने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे।
कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये आपको वेरिफिकेशन कोड भेजेगा। उसके बाद ये आपका जो है upi id जो आपने कस्टम बनाया है वो कंफर्म हो जाएगा। चलिए देखते हैं, ये मैसेज चला गया। अब ये मेरा MOBILE नंबर जो है वैलिडेट हो गया और यहाँ पर जो है मेरा आप देख पा रहे हो कि BS TECH one at XL करके जो है मेरा एक custom upi बन चुका है फ्रेंड्स, ठीक है। अब इसको क्या करना है, आपको यूज़ करना है। तो अब आप किसी को भी ये वाला upi id आप दोगे तो आपका जो पैसा ट्रांसफ़र होगा, जो इन होगा, जो आएगा, वो इसी upi id पर आएगा फ्रेंड। तो इस तरह से आप अपना जो है ना upi id को कस्टम कर सकते हो। आप यहाँ पे कुछ भी बना सकते हो। ये मैं मेरे चैनल के नाम से मैंने BS TECH one I B L XL करके बनाया हूँ, ठीक है। तो मेरा ये अभी एक्टिव है। बाकी जो चार हैं उसको भी मैं यूज़ के हिसाब से एक्टिव कर सकता हूँ। तो मैंने जिसको भी बनाया उसको मैंने एक्टिव करके रखा है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना custom upi id बना सकते हो फ्रेंड, बहुत आसान है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो आप, ठीक है फ्रेंड। तो I hope आपको ये जो मैंने बताने की कोशिश की है आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप वहाँ पे जा कर के अपना कमेंट ज़रूर ड्रॉप कीजिएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।